तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू के दरख्शा, जो कि टेंथ क्लास का उर्दू है, तो टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से तीन चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं। क्यों आज के इस एक वीडियो में मात्र मैं तीन चैप्टर को कंप्लीट करा रही हूँ, इसलिए इसका वजह ये है कि तीनों चैप्टर masnavi है। masnavi किसे कहते हैं ये आप लोगों को पता चलेगा, टेंशन फ्री रहिए। हर एक पॉइंट मैं आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से समझाऊंगी, हर एक पॉइंट और हर एक टॉपिक कवर होगा, ठीक है ना। तीनों चैप्टर यानी कि 24 से लेकर 26, इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को 23 चैप्टर तक पढ़ा दी थी, कंप्लीट करा दी थी। आज के इस वीडियो में हम लोग 24, 25, 26, 24 से लेकर 26 तीन चैप्टर हो रहा है ना, इसको कंप्लीट करेंगे। और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई तीनों masnavi है, तो masnavi किसे कहते हैं ये तो मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा करती हूँ वो ये है कि आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। आप लोगों के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी आप लोगों के दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और एक इस मात्र एक वीडियो में तीन चैप्टर को जो कंप्लीट कर रहे हैं ये हम लोग शॉर्टकट में लेकर चलेंगे और हर एक पॉइंट को कवर कराते हुए, ये नहीं कि शॉर्टकट में मैं कराऊंगी तो कुछ कुछ पॉइंट छूट जाएगा, ऐसा नहीं है। हर एक पॉइंट को कवर कराते हुए मैं तीनों चैप्टर को एकदम पूर्ण रूप से कंप्लीट कराऊंगी। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम हर एक चैप्टर को एक अलग वीडियो में पढ़ें एकदम विस्तार से, तो भी अवेलेबल है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, प्लेलिस्ट का लिंक डाल दी हूँ। प्लेलिस्ट के लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोगों को हर एक चैप्टर का एक सेपरेट वीडियो यानी कि अलग वीडियो मिल जाएगा। हर एक चैप्टर को आप लोग एक अलग वीडियो में विस्तार से पढ़ सकते हैं, वहाँ पर एकदम विस्तार से डीपली पढ़ाई हूँ, ठीक है ना। इस वीडियो में हम लोग थोड़ा शॉर्टकट लेकर चलेंगे, लेकिन हर एक पॉइंट को कवर करते हुए, ऐसा नहीं है कि पॉइंट कुछ कुछ टॉपिक छूट जाएगा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होगा। और प्लस जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के एग्ज़ाम में जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं आप लोगों को बताते चलूँगी, किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ये भी मैं आप लोगों को बताते चलूँगी। तो आप लोग बेहद समझदार हैं, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है समझते हैं, तो बिना स्किप किए आप लोग अंत तक देखिएगा ताकि इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछे आप लोगों के एग्जाम में तो आप लोग छोड़ करना है, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं अब। और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड होना नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 25, 24, 25, 26 तीनों masnavi है। तो सबसे पहले समझते हैं कि masnavi किसे कहते हैं। देखिए masnavi जो है ना masnavi अरबी लफ्ज़ से मिलकर बना हुआ है, जिसका मतलब होता है दो दो किया हुआ, यानी कि masnavi को शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है, ठीक है ना। masnavi को नज़्म यानी कि शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखते हैं, लेकिन masnavi में जो शेर के मिसरे होते हैं ना, वो दो दो किए हुए होते हैं, यानी कि एक लाइन में दो मिसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा, फिर अगले लाइन में दो मिसरा देखने को मिलेगा, यानी कि हर लाइन में दो दो मिसरे होते हैं। और मुझे लगता है कि अभी मैं आप लोगों को जो कुछ भी बता रही हूँ ना, ये समझ में नहीं आ रहा है, तो इसको और ज़रा हम लोग डीपली जाकर समझते हैं। मैं आप लोगों को स्क्रीन पर एक इमेज दिखा रही हूँ, देखिए इस इमेज को। ये एक masnavi है जो कि zahre ishq, आप लोगों को masnavi पढ़ना है ना, यही masnavi है। और आप लोग देख सकते हैं इस masnavi में जो पहला लाइन है ना, उसमें दो मिसरे हैं। एक मिसरा आपके दाएं हाथ की तरफ और दूसरा मिसरा आप लोगों के बाएं हाथ की तरफ, ठीक है ना। उसी तरह अगले लाइन में अगर आप लोग देखेंगे तो उसमें भी दो मिसरे हैं, फिर अगले लाइन में उसमें भी दो मिसरे, यानी कि हर लाइन में दो दो मिसरे हैं। तो इसी को तो कहते हैं masnavi. masnavi जो शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है और जिसके हर शेर में दो दो मिसरे होते हैं, उस, उसी को क्या कहते हैं, masnavi कहते हैं। लेकिन ध्यान रहे, ध्यान रहे इस बात का कि जो दोनों मिसरे होते हैं ना, वो एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। अब ये हम काफिया का मतलब क्या, तो ज़रा समझिए कि हम काफिया का मतलब क्या होता है, और इसको समझने के लिए आप लोग को पढ़ना पड़ेगा। ये masnavi जो आप लोग को इमेज मतलब स्क्रीन पर शो हो रहा है ना, आप लोग इमेज देख पा रहे हैं, इसको पढ़िए। देखिए लिखा हुआ है कि एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, दास्तान गरीब लिखता हूँ। ये पहले लाइन के दोनों मिसरे हैं। पहला मिसरा क्या है, एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, तो इसके लास्ट में क्या आ रहा है, हूँ। उसी तरह दूसरा मिसरा पढ़िए, दास्तान गरीब लिखता हूँ, इसके भी लास्ट में क्या आ रहा है, हूँ। यानी कि पहले लाइन के दोनों मिसरों दोनों मिसरों में जो लास्ट वाला जो लफ्ज़ है ना, वो एक ही है, हूँ हूँ। यानी कि जब हम लोग इसको पढ़ रहे हैं तो एक ही जैसा प्रोनाउंस हो रहा है, तलफ़्फ़ुज़ एक ही जैसा है, हूँ और हूँ। तो इसी को कहते हैं हम काफ़िया। यानी कि पहले लाइन के दोनों मिसरे में जो हम काफ़िया है ना, वो क्या है, हूँ है। यानी कि दोनों मिसरे के लास्ट में जो लफ्ज़ आ रहा है हूँ हूँ, इसी को तो कहते हैं हम काफ़िया। उसी तरह अगला अगला लाइन देखिए, पढ़िए इसको। ताज़ा इस तरह की हिकायत है, सुनने वालों को जिससे हैरत है। लास्ट में है और फिर है, यानी कि दोनों मिसरों के लास्ट में है है है। पहले मिसरे के लास्ट में ताज़ा इस तरह की हिकायत है और दूसरे मिसरे के लास्ट में सुनने वालों को जिससे हैरत है, लास्ट में है, तो है और है, इसी को कहते हैं हम काफ़िया, ठीक है ना। प्रोनाउंसिएशन सेम है, तलफ़्फ़ुज़ सेम है, ठीक। आगे भी पढ़ सकते हैं, जिस मोहल्ले में था हमारा घर वही रहता था एक सौदागर। तो लास्ट में घर और घर दोनों का प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ देखिए सेम है, घर और घर लगभग एक ही जैसे बोले जा रहे हैं, तो इसको क्या कहेंगे, हम काफ़िया कहेंगे। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि masnavi किसे कहते हैं। एक बार फिर से शांतिपूर्वक आप लोग ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि कितना भी बता देती हूँ तो कभी कहीं ना कहीं मुझे कमी महसूस होती है कि शायद आप लोग को समझ में नहीं आया होगा। तो एक बार फिर से बता दे रही हूँ, masnavi जो नज़्म ही की तरह लिखी जाती है, लेकिन masnavi के हर शेर में दो दो मिसरे होते हैं और हर मिसरे एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। ये हो गया प्रॉपर डिफिनेशन और I hope आप लोगों को अब फाइनली समझ में आ गया होगा कि masnavi किसे कहते हैं। तो ये तीनों जो है ना masnavi है। और एक और बात याद रखिएगा, masnavi के अंदर दास्तान को बयान किया जाता है। दास्तान मैं आप लोगों को बताई हूँ, दास्तान बहुत ही लंबी कहानी को कहते हैं जिसको एक ही बैठक में नहीं पढ़ा जा सकता है। आप लोग कहानी तो सुने होंगे ना, जैसे कि नॉर्मली जिस तरह हम लोग बातचीत करते हैं उसी अंदाज में लिखा जाता है कहानी, ठीक है। जैसे कि एक राजा था, एक रानी थी और दोनों मर गए, ख़त्म कहानी, ठीक है। आम बोलचाल की भाषा में कहानी लिखी जाती है और अगर बहुत ही लंबी कहानी हो गई तो उसको कहते हैं दास्तान। बस वही फंडा जो है ना masnavi में भी होता है, यानी कि masnavi के अंदर भी कहानी को ही बताया जाता है, दास्तान बहुत ही लंबी कहानी को ही बयान किया जाता है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि masnavi के अंदर जो कहानी बताने का अंदाज़ होता है ना, वो शेर व शायरी का अंदाज़ होता है, यानी कि शेर व शायरी के अंदाज़ में कहानी बताई जाती है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि masnavi के अंदर दो दो मिसरे होते हैं और हर मिसरे एक दूसरे के हम काफ़िया होते हैं, हर शेर के अंदर दो मिसरा होना चाहिए और हम काफ़िया होना चाहिए। तो बस शायरी के अंदाज़ में दास्तान को लिख कर बता दिया जाता है masnavi के अंदर, फ़र्क सिर्फ इतना ही होता है। तो अक्सर दास्तान में आप लोगों को झूठी कहानी देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि दास्तान बहुत ही लंबी कहानी को कहते हैं और लंबी कहानी बनाने के लिए झूठी कहानी तो जोड़नी पड़ेगी ना, यानी कि झूठी बातें होती हैं दास्तान के अंदर, ठीक है ना। तो दास्तान के अंदर याद रखिएगा झूठी कहानी होती है जिसमें ज़्यादातर भूत प्रेत, चुड़ैल, पिशाच, पिशाचनी, ठीक है ना, या फिर परी, जादू टोना वगैरह के बारे में ज़्यादातर चर्चा होती है, ठीक है ना। तो ये जो masnavi है, अभी हम लोग जितना भी masnavi पढ़ने वाले हैं तो याद रखिएगा सभी masnavi में दास्तान को ही बयान किया जाता है और दास्तान में झूठी कहानी होती है, सच्ची घटना नहीं, सच्ची कहानी नहीं होती। तो ये जितने भी masnavi है ना, इसमें जितनी भी कहानी बताई गई है समझिए कि वो झूठी कहानी है। और इसमें कुछ कुछ ऐसे masnavi है जिसमें परियों के बारे में भी आप लोगों को जानना है, परी का भी जिक्र है। मतलब समझिए कि masnavi में जो दास्तान बताई जाएगी ना, उसमें भूत प्रेत, पिशाच, चुड़ैल वगैरह और परी, जादू टोना के वगैरह में ज़्यादातर बातें होंगी। तो याद रखिएगा ये जो masnavi है zahre ishq, ये masnavi का किताब है। आप लोगों को पूरा masnavi नहीं पढ़ना है, बल्कि ये जो zahre ishq नाम का masnavi है ना, इसका एक छोटा सा इक्तिबास यानी कि टुकड़ा दे दिया गया है आप लोगों के बुक में और उसी को पढ़ना है, मतलब छोटी सी कहानी दे दी गई है और उसी को जानना है। और यहीं से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और प्लस राइटर से पूछा जाता है। इस masnavi के masnavi निगार, zahre ishq जो ये masnavi है ना, इसके masnavi निगार यानी कि लिखने वाले हैं शौक लखनवी, ठीक है।
तो zahre ishq ये जो masnavi है, तो समझिए कि ये masnavi का किताब है, यानी कि समझिए कि ये एक फ़िल्म है। आप लोग को पूरा फिल्म नहीं देखना है, इस फिल्म का यानी कि इस किताब का एक छोटा सा इक़्तिबास यानी कि ट्रेलर देखना है, एक छोटी सी कहानी आप लोगों को पढ़नी है। तो चलिए इस पूरे masnavi को यानी कि इस कहानी को बताने से पहले मैं आप लोगों को सबसे पहले शौक़ लखनवी के बारे में बताऊंगी। जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को हम लोग समझेंगे, क्योंकि क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछ देता है, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले शौक़ लखनवी के बारे में समझेंगे और तब मैं आप लोगों को इसमें जो कहानी बताई गई है, वैसे तो masnavi में ये जो masnavi है शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी गई है, लेकिन मैं इसको कहानी समझते हुए कहानी की तरह आप लोग को बता दूँगी, ठीक है। तो शौक़ लखनवी के बारे में समझते हैं। इनका रियल नाम जो है ना, रियल नेम वो है तसद्दुक हुसैन ख़ां। लेकिन ये शौक़ लखनवी के नाम से क्यों मशहूर हो गए, याद रखिएगा ये इसलिए मशहूर हो गए ना शौक़ लखनवी के नाम से क्योंकि ये इनका जो तखल्लुस था वो था शौक़, यानी कि अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो था शौक़, ठीक है ना। लास्ट लाइन में शौक़ देखने को मिलेगा इनकी शेर व शायरी के लास्ट लाइन में। और तखल्लुस से ही पता चलता है कि जो गज़ल है या फिर जो भी शेर व शायरी है वो किसके द्वारा लिखी गई है। तो अगर आप लोग शौक़ लखनवी के शेर व शायरी को पढ़ रहे हैं तो उनके शेर व शायरी के लास्ट लाइन में आप लोगों को क्या दिखाई देगा, शौक़ लिखा हुआ दिखाई देगा, जिससे पता चलेगा कि हाँ ये शेर व शायरी जो है या फिर जो गज़ल है या फिर जो masnavi है या फिर जो नज़्म है वो किसके द्वारा लिखा गया है, तो शौक़ लखनवी के द्वारा लिखा गया है। तो इनका तखल्लुस था शौक़ और ये लखनऊ में पैदा हुए थे, तो शौक़ और प्लस लखनवी, ये शौक़ लखनवी के नाम से मशहूर हो गए। भले ही इनका रियल नेम था तसद्दुक हुसैन ख़ां, तसद्दुक हुसैन ख़ां। और क्वेश्चन यहाँ से पूछ देता है कि शौक़ लखनवी का असल नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा तसद्दुक हुसैन का। ये बहुत बार पूछा गया है, ठीक है ना, चार पांच बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा तसद्दुक हुसैन खां। और इनकी पैदाइश कब हुई थी, तो सत्रह सौ तिरासी ईस्वी को हुई थी। वालिद यानी कि पिताजी का नाम था आगा अली खां, जो कि एक तबीब थे। तबीब का मतलब समझिए कि हकीम, जो कि इलाज वगैरह किया करते थे लोगों की, ठीक है। और इनका एक मेडिकल स्टोर आप यूँ कह सकते हैं, पहले के ज़माने में हकीम ही ना बोला जाता था, और जड़ी बूटी वगैरह देने का काम करते थे और इलाज करने का काम करते थे। तो समझिए कि शौक़ लखनवी की आप ख़ानदान जो है ना, उनका ख़ानदानी पेशा ही तबीब तबाबत का था, यानी कि इनके वालिद भी क्या थे, तबीब थे। इनके परिवार में जितने भी लोग थे लगभग लोग जो है ना तबीब ही थे, यानी कि इनका ख़ानदानी पेशा जो था वो तबाबत का था। और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा था एक बार, एक बार नहीं तीन बार पूछा गया है क्वेश्चन कि शौक़ लखनवी के ख़ानदान का ख़ानदानी पेशा क्या था, और ऑप्शन में दिया रहता है तबाबत का। जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है, ठीक है।
और इनके वालिद का नाम आगा अली ख़ां। इनकी इब्तदाई तालीम जो है ना घर पर ही मिली थी, जो शुरुआती शिक्षा है इनको घर पर ही मिली और उसके बाद से इन्होंने शायरी की इब्तदाई यानी कि शेर व शायरी की शुरुआत जो है ना वो गज़ल से किए थे। ये इम्पॉर्टेंट है। शौक़ लखनवी शेर व शायरी लिखने की शुरुआत गज़ल से किए थे, लेकिन इनको शोहरत किस चीज़ में हासिल हुई? तो शायरी का एक सिन्फ़ है या शायरी का एक सिन्फ़ है masnavi, masnavi में इनको शोहरत हासिल हुई थी, यानी कि masnavi निगार से ये बहुत ज़्यादा मशहूर हुए, ठीक है ना। और इनके कुछ मसनवियों के नाम आप लोगों के बुक में दिए गए हैं। सबसे पहला तो है zahre ishq, ये काफ़ी मशहूर हुआ था। फिर बहार इश्क, फ़रेब इश्क, ये तीनों जो है ना क्या है, शौक़ लखनवी के द्वारा लिखा गया masnavi है, ठीक है। और शौक़ लखनवी का आखिरकार इंतकाल हो गया अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को लखनऊ में ही, ठीक है। तो ये कंप्लीट जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था शौक़ लखनवी के बारे में, मैं हर हर एक चीज़ बता दी। अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो masnavi है ना इसको पढ़कर बता देती हूँ। और वैसे भी इसमें पढ़ने की क्या बात है, जो भी कहानी है मैं ज़ुबानी ही बता दे रही हूँ। एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, दास्तान गरीब लिखता हूँ, ताज़ा इस तरह की हिकायत है सुनने वालों को जिससे हैरत है। जिस मोहल्ला में था हमारा घर वहीं रहता था एक सौदागर। देखिए ये भले ही शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी गई है, लेकिन कहानी इसमें क्या बताई गई है मैं अपनी ज़ुबान से ही बता दे रही हूँ। इस masnavi में जो masnavi निगार हैं शौक़ लखनवी, वो बता रहे हैं कि मैं एक किस्सा अजीब लिखता हूँ, यानी कि एक अजीब सा किस्सा मैं लिख रहा हूँ। और ये जो किस्सा है, ये जो कहानी है, ये एक गरीब इंसान की दास्तान है, यानी कि एक गरीब इंसान की कहानी है। और याद रखिएगा वो गरीब इंसान कोई और नहीं, इस चैप्टर के masnavi निगार शौक़ लखनवी खुद ही हैं, यानी कि ये अपने आप पर ही कहानी लिखे हैं और अपने आप को गरीब इंसान बोल रहे हैं कि मैं एक गरीब इंसान की दास्तान लिख रहा हूँ। और ये किस्सा, ये जो दास्तान है ना, ये अजीब है। जिस मोहल्ले में मैं रहता था ना, उसी मोहल्ले में एक सौदागर रहता था, ठीक है ना। और वो सौदागर बहुत ही ज़्यादा, मतलब उसकी शोहरत चारों तरफ थी, ठीक है। बहुत ही मालदार था, इज़्ज़त सब जितने भी गांव के लोग हैं ना उसको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दिया करते थे, ठीक है ना। और उसके बाद से उसकी एक बेटी थी, मतलब कि ख़ानदान उसका बहुत अच्छा था सौदागर का, और पैसों की कोई कमी नहीं थी, माल वज़र सब कुछ था, और सभी लोग रिस्पेक्ट भी किया करते थे और शोहरत भी थी। और आप यूँ कह सकते हैं उस सौदागर की एक बेटी थी, उस सौदागर की एक लड़की थी जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, इतनी ज़्यादा खूबसूरत कि क्या बताया जाए, लाखों में एक थी। यहाँ तक कि मतलब सौदागर जो है ना, यानी कि सौदागर की जो बेटी है, उसके खुद उसके माँ बाप यानी कि सौदागर और उसकी बीवी अपनी बेटी को नहीं देखा करते थे, इसलिए कि अगर खुद माँ बाप देखेंगे तो उसकी बेटी को नज़र लग जाएगी। इस वजह से जो है ना उसके माँ बाप उसको देखा नहीं करते थे। सोचिए सौदागर की लड़की कितनी खूबसूरत थी, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, सादा लिबास भी पहनती थी ना तो बहुत खूबसूरत दिखती थी।
और आंखें हिरन के जैसे, क्वालिटी मतलब बताई गई है उस लड़की की, जो भी हो। तो अचानक एक दिन क्या हुआ कि बहुत तेज़ मतलब आंधी तूफान आया, बारिश झरझर झरझर बहुत ही तेज़ बरस रही थी, ठीक है ना, और आसमान काला हो गया था, चारों तरफ मतलब अंधेरा टाइप का हो गया था हल्का सा। और कुछ देर बारिश होने के बाद फिर से सब कुछ नॉर्मल हो गया, यानी कि बारिश थम सी गई थी, बारिश रुक गई और उसके बाद से आसमान जो है ना साफ़ हो गया, बादल वगैरह हट गया, ठीक है, और इंद्रधनुष निकल आया था। और उसी इंद्रधनुष को देखने के लिए masnavi निगार जो शौक लखनवी है ना, वो अपने छत पर गए रहते हैं, ठीक है, और जाकर छत पर सैर करते हैं। और बारिश होने के बाद बहुत ही अच्छा जो है ना हवाएं आती हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये छत पर जाकर सैर करते हैं और उसके बाद से इंद्रधनुष को भी देखते हैं। मौसम बहुत ही अच्छा हो गया रहता है बारिश होने के बाद, तो आनंद लेते हैं मौसम का। और फिर क्या देखते हैं कि ठीक उनका, उनके घर के जो सामने वाला छत है, उस छत पर वही सौदागर की लड़की है, ठीक है ना। उस लड़की को देखते हैं masnavi निगार तो शॉक्ड हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रहती है। उसकी दोस्त भी और नौकरानी भी रहती है लोग छत पर। और कुछ देर तक मतलब वही इंद्रधनुष को देखते रहते हैं सभी लोग, ये भी देखते रहते हैं, लेकिन जब इनकी नज़र उस लड़की पर पड़ती है ना तो इनको और कुछ नहीं दिखाई देता है, बस उस लड़की को ही देखते जाते हैं। अब देखिए आगे होता क्या है। कुछ देर मतलब उस लड़की, सौदागर की जो लड़की रहती है बेटी, उसकी दोस्त सहेली भी रहती है और नौकरानी भी रहती है लोग, तो वो कुछ देर के बाद देखते देखते नीचे चली जाती है। सभी एक एक करके उसकी दोस्त सहेली और नौकरानी सब एक एक करके नीचे चली जाती है। अब अकेले सौदागर की लड़की बच जाती है, उसकी बेटी बच जाती है छत पर। और यहाँ पर जो शौक लखनवी यानी कि masnavi निगार है, ये अपने छत पर अकेले। अब ये अपने छत पर अकेले, सौदागर की लड़की अपने छत पर अकेले, दोनों अकेले अकेले। तो फिर क्या हुआ, नज़रें दो चार हुई, नज़रें मिली। फिर, फिर क्या हुआ, सुनिए ज़रा क्या हुआ। शौक लखनवी जो है ना, वो उस लड़की को देखते ही जा रहे थे, नज़रें मिल गई थी, देखते ही जा रहे थे, देखते ही जा रहे थे, ठीक है। उसके बाद से वो लड़की भी देखते ही जा रही थी, देखते जा रही थी। इतने बेवकूफ़ कि उससे बात भी नहीं कर रहे थे, सिर्फ देख, मतलब सिर्फ देखने का सिलसिला चल रहा था। देखते देखते दोनों जने एक दूसरे को देख ही रहे थे। देखते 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 शाम हो गई। और शाम जब हो गई तो नीचे से एक नौकरानी आई और आकर सौदागर की लड़की से बोली कि आपकी अम्मी जो है ना नीचे बुला रही है, चलिए। तो उसके बाद से क्या हुआ, उसके बाद से लड़की उठकर नीचे चली गई और शौक लखनवी जो masnavi निगार है वो देखते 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 ही रह गए। और यहीं पर कहानी का द एंड हो जाता है, masnavi का द एंड। मतलब पूरी तरीके से ये masnavi ख़त्म नहीं हो जाती, इसके आगे की भी कहानी है, वो आप लोगों को पूरा ये zahre ishq नाम का masnavi का किताब पढ़ना होगा, पूरी ये masnavi पढ़नी होगी, तब आप लोगों को पूरी कहानी पता चलेगी। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई ना, ट्रेलर आप लोगों को देखना है, यानी कि एक छोटा सा इक़्तिबास, छोटी सी कहानी पढ़नी है इसी masnavi का। तो बस इतना ही बताया गया है, देखते रह जाते हैं और लड़की चली जाती है। तो ये हो गया पहला masnavi कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा जो masnavi है, मैं अच्छा अभी इसके राइटर के बारे में मैं आप लोगों को नहीं बताई हूँ ना, सबसे पहले राइटर के बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि राइटर से क्वेश्चन पूछ देता है, भले ही masnavi से ना पूछे, चैप्टर से बहुत ही कम पूछता है, ज़्यादातर राइटर से ही पूछता है। तो देखिए दूसरा जो masnavi है उसका नाम है gulzare nasim. gulzare nasim याद रखना है, gulzare nasim. दूसरे masnavi का नाम क्या है? gulzare nasim, जो कि 25वां चैप्टर है, और इस masnavi के masnavi निगार हैं दयाशंकर नसीम। तो दयाशंकर नसीम का जो रियल नेम है ना वो दयाशंकर कोल है, याद रखिएगा। और इनके वालिद पिताजी का नाम है गंगा प्रसाद कोल, जो कि एक कश्मीरी पंडित रहते हैं। दयाशंकर नसीम के वालिद जो है गंगा प्रसाद कोल, वो एक कश्मीरी पंडित थे, ठीक है। अगर बात करें दयाशंकर नसीम की पैदाइश कब हुई, तो 1811 ईस्वी को लखनऊ में हुई थी। और इब्तदाई तालीम, शुरुआती शिक्षा जो है ना इनको लखनऊ में हासिल हुई, लेकिन उर्दू और फ़ारसी में इन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की थी। यानी कि इब्तदाई तालीम जो शुरुआती शिक्षा इन्होंने ली वो उर्दू और फ़ारसी में ली थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इब्तदा में शेर व शायरी से लगाव था, शेर व शायरी से शुरुआत से इनको लगाव था, बचपन से ही, और फिर ये masnavi लिखना स्टार्ट कर दिए थे। उस्ताद जो है ना दयाशंकर नसीम के उस्ताद यानी कि टीचर का नाम है आतिश लखनवी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार। क्वेश्चन इस तरह से नहीं पूछता है कि दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम क्या है, ये तो आप लोग लगा ही सकते हैं जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे आतिश लखनवी, लेकिन क्वेश्चन इस तरह से पूछता है कि दयाशंकर नसीम किसके शागिर्द हुए। अब शागिर्द का मतलब क्या, स्टूडेंट यानी कि विद्यार्थी। दयाशंकर नसीम किसके स्टूडेंट हैं? आतिश लखनवी के। ऑब्वियसली बात है, दयाशंकर नसीम के उस्ताद यानी कि टीचर का नाम क्या है? आतिश लखनवी, यानी कि आतिश लखनवी के स्टूडेंट शागिर्द है दयाशंकर नसीम। तो क्वेश्चन इस तरह से नहीं पूछता है कि दयाशंकर नसीम के उस्ताद का नाम क्या है, नहीं नहीं, इस तरह से कभी नहीं पूछेगा, ये तो आसान हो जाएगा। क्वेश्चन इस तरह से पूछता है कि दयाशंकर नसीम किसके शागिर्द हुए, ऑप्शन में दिया रहेगा आतिश लखनवी, उसको धीरे से टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। दयाशंकर नसीम masnavi लिखे और इनको जिस masnavi से सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल हुई वो masnavi का नाम है gulzare nasim, याद रखना है। बहुत ज़्यादा ये मशहूर हुआ था और इससे काफ़ी मशहूर हुए थे दयाशंकर नसीम, ठीक है ना। तो जिस masnavi से इनको शोहरत हासिल हुई याद रखिए gulzare nasim है। और इसी gulzare nasim masnavi है ना, ये किताब है समझिए कि masnavi का, और इसी पूरे masnavi में से एक छोटा सा इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा, एक छोटी सी कहानी आप लोगों के बुक में दे दिया गया है और उसी को पढ़ना है।
उस कहानी को समझ लेना है। ये हो गया। तो चलिए बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है दयाशंकर नसीम के बारे में। अब मैं आप लोगों को इस masnavi में जो कहानी बताई गई है वो बता दे रही हूँ। देखिए इस कहा ये जो masnavi है ना, इस masnavi को भले ही जैसा कि मैं आप लोगों को बताई शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी गई है, लेकिन जो भी कहानी बताई गई है उसको मैं आप लोगों को एकदम साफ साफ बता दे रही हूँ शॉर्टकट में। इस masnavi में जो आप लोगों के बुक में दिया गया है उसमें बताया गया है कि एक परी रहती है जिसका नाम रहता है बकावली। परी मतलब जानते हैं ना, परी जिसके पास जादुई शक्तियाँ होती है, पंख होता है, वो उड़ सकती हैं, जादू से कुछ भी कर सकती हैं, ठीक है, रूप बदल सकती हैं, कुछ भी ला सकती हैं, कुछ भी मंगा सकती है, कुछ भी गायब कर सकती है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि gulzare nasim masnavi में जिस परी का जिक्र है उस परी का नाम क्या है। ऑप्शन में दिया रहेगा बकावली, धीरे से टिक कर दीजिएगा। तो ये जो परी रहती है ये अपने महबूब की तलाश में निकली हुई रहती है। बकावली ये जो परी है इसके महबूब का नाम क्या रहता है, याद रखिएगा ताजुल मुलुक। बकावली नाम की जो परी रहती है इसके महबूब का नाम रहता है ताजुल मुलुक, याद रखना है, ये भी क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। तो बकावली जो है ना अपने महबूब की तलाश में निकलती है, खोज में निकलती है, चारों तरफ ढूंढ लेती है, चप्पा इस दुनिया का शहर का चप्पा चप्पा छान मारती है, ठीक है ना, आकाश पताल एक कर देती है, चारों तरफ ढूंढ लेती है, लेकिन बकावली का जो महबूब है ताजुल मुल्क वो कहीं नहीं मिलता है। बहुत ही ज़्यादा बेचारी बकावली परेशान रहती है, ठीक है। और आखिर में इसको कोई बताता है कि देखो तुम्हारा जो महबूब है ना वो ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में मिलेगा, ठीक है, यानी कि ज़ैनुल मुल्क जो है ना एक बादशाह रहता है। तो कोई इसको बताता है बकावली को कि तुम जाओ ज़ैनुल मुल्क के मुल्क में, वहीं पर तुम्हारा जो महबूब है ताजुल मुल्क मिलेगा। तो अब जो है ना बकावली आती है ज़ैनुल मुल्क के मुमलकत में, यानी कि ज़ैनुल मुल्क के देश में, मुल्क में आती है। तो जब आती है ना तो देखकर ये शॉक्ड रह जाती है, क्योंकि ज़ैनुल मुल्क का जो देश रहता है, मुल्क रहता है ना, वो वाकई में बड़ा ही खूबसूरत रहता है। वहाँ का माहौल बहुत ही अच्छा लगता है बकावली को। वहाँ के लोगों के बीच अपनापन, हंसी खुशी चारों तरफ दिखाई देती है। देखकर वहाँ का माहौल ये खुश हो जाती है और इसका मिजाज खुश हो जाता है, ठीक है ना। तो ये क्या करती है बकावली, अपना जादू का छड़ी निकालती है और जादू की छड़ी से अपना भेष बदल लेती है, ठीक है ना, रूप बदल लेती है और एक लड़के का भेष ले लेती है, ठीक है। और लड़के का रूप ले लेने के बाद घूमती रहती है बाज़ार में, ठीक है ना, ज़ैनुल मुल्क के <laughs> मुल्क में घूमती रहती है लड़के का भेष लेकर, लेकिन रहती है ये परी। तो होता ये है कि ज़ैनुल मुल्क जो है ना वो भी उसी शहर में घूम रहे होते हैं, ठीक है। तभी उनकी नज़र बकावली नाम की परी के ऊपर पड़ती है जो कि लड़के का भेष लेकर घूम रही थी, ठीक है ना। तो ज़ैनुल मुल्क देखते हैं कि ये बाकी सभी लोगों से बिल्कुल अलग है, मतलब इनको लग जाता है कि किसी दूसरे जगह से ये आया हुआ है, क्योंकि ज़ैनुल मुल्क को तो वो लड़का ही दिख रहा था, मतलब बकावली जो परी थी वो लड़के का भेष ली थी, तो लड़का ही ना दिखेगा ज़ैनुल मुल्क को। तो वो जाते हैं ज़ैनुल मुल्क बकावली के पास, ठीक है ना, उस परी के पास, और बोलते हैं कि बताओ तुम, तुम्हारा वतन किधर है, तुम कहाँ से आए हो, तुम्हारा घर बार कहाँ है, तुम अपने बारे में कुछ बताओ। ये तो लड़का ही समझ रहे थे ज़ैनुल मुल्क। तो बकावली कहती है, क्योंकि ये लड़के के वेश में रहती है तो लड़के की ही आवाज़ में कहती है कि मेरा नाम फ़र्रुख है। अपना नाम क्या बताती है? फ़र्रुख। और मेरे वालिद यानी कि पिताजी का नाम है फ़िरोज़, ठीक है ना। तो ज़ैनुल मुल्क जो बादशाह रहते हैं तो बोलते हैं ठीक है, लेकिन तुम्हारा गांव कहाँ है, तुम कहाँ से आए हो, ठीक है, तुम्हारा वतन किधर है बताओ तो। तो कहती है बकावली कि अगर मैं फूल होता तो मैं अपने चमन का नाम बताता, लेकिन मैं तो एक गरीब इंसान हूँ और गरीब इंसान का कोई गांव, कोई घर, कोई वतन नहीं होता। और वैसे भी आपको हमारे घर बार से क्या काम, छोड़िए गांव का नाम। ये बात सुनकर थोड़े मोटिवेट होते हैं बादशाह और बोलते हैं तो फिर तुम यहाँ पर आए किस लिए हो? तो बकावली कहती है कि मैं यहाँ पर किसी वजह से नहीं आया हूँ, बल्कि मुझे मेरी किस्मत यहाँ पर लेकर आई है। काफ़ी बातें होती हैं उसके बाद से ज़ैनुल मुल्क जो है ना, बकावली जो कि लड़का बना रहता है, इसके बाद से बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं और फिर इसको अपने महल में लेकर आते हैं और महल में लाकर बादशाह जो है ना बकावली को वज़ीर बना देते हैं, यानी कि मंत्री बना देते हैं। सोचिए बकावली मंत्री बन जाती है लड़के के भेस में, ठीक है। सभी लोग जितने भी मतलब उस महल में लोग रहते हैं सभी लोग बधाई देते हैं कि आप मंत्री बन गए, ठीक है, बकावली को। और ये तो रहती है लड़की, तो ये मंत्री बन जाती है, सभी लोग बधाई देकर चले जाते हैं। और ये होता यही है कि बकावली दिन में अपने वज़ीर होने का यानी कि मंत्री होने का फ़र्ज़ अदा करती और रात जब होता था ना तो बकावली अपने महबूब ताजुल मुल्क के तलाश में निकल जाती थी और रात को अपने महबूब को ढूंढा करती थी और दिन में वज़ीर का फ़र्ज़ अदा करती थी। तो दोनों काम उसी मुल्क में यानी कि ज़ैनुल मुल्क के मुल्क में रहकर करती थी। और यहीं पर यहीं तक कहानी बताई गई है आप लोगों की बुक में। अगर आप लोग को आगे की कहानी जानना है तो आप लोगों को gulzare nasim ये जो masnavi है इसको टोटल पढ़ना होगा, ठीक है ना। तो फाइनली ये हो गया चैप्टर नंबर 25 कंप्लीट। अब एक लास्ट चैप्टर बचा हुआ है 26, इसको भी बहुत जल्द हम लोग कंप्लीट करेंगे। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और हर एक पॉइंट को सुनते और समझते चलिएगा। अब समझते हैं चैप्टर नंबर 26 को। और ये जो masnavi है इस masnavi का नाम है zazbae ishq, ठीक है ना। तो ये जो zazbae ishq नाम का masnavi है, इस masnavi के masnavi नगार है गुलाम हमदानी मसफ़ी। तो गुलाम हमदानी masnavi के बारे में सबसे पहले हम लोग समझेंगे और तब मैं इस masnavi में जो कहानी बताई गई है उसको आप लोगों को एकदम विस्तार से बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए। तो गुलाम हमदानी मसनफ़ी की पैदाइश हुई थी 1748 ईस्वी को यूपी के अमरोहा में। याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश के अमरोहा में ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी की पैदाइश हुई रहती है और इनके वालिद जो है ना वो अक, अकरमपुर के रहते हैं। ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, वालिद का पूछेगा भी नहीं, ये पूछ सकता है और पूछा भी गया है कि ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहता है अमरोहा, धीरे से टिक कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, उर्दू फ़ारसी के अलावा अरबी पर महारत हासिल थी। देखिए ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी जो है ना, उर्दू फ़ारसी दोनों लैंग्वेज में ये तो इनको बहुत ज़्यादा नॉलेज हासिल था ही, लेकिन उर्दू फ़ारसी के अलावा इनको अरबी भाषा में भी महारत हासिल थी, ये याद रखना है। गज़लें और कई मसनवियाँ भी लिखे थे ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी जो है ना, masnavi से तो ये मशहूर ही हुए थे, लेकिन इसके अलावा गज़ल भी लिखे थे, यहाँ तक कि इन्होंने कसीदा भी लिखा था। ठीक है, आगे बात करते हैं। ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी जो है ना अलग अलग जगह पर भी गए थे, जैसे कि इनकी पैदाइश अमरोहा में हुई थी तो अमरोहा से कभी राय बरेली, राय बरेली से कभी लखनऊ, लखनऊ से कभी दिल्ली, दिल्ली से कभी वापस लखनऊ, कई मतलब अलग अलग जगह पर ये जाते रहे हैं। ठीक है, इनके शागिर्द का नाम याद रखिएगा, ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट का नाम है मीर ज़मीर, मीर खलीक, आतिश लखनवी और असीर। ये जितने भी हैं ना, ये ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट हैं, ये सभी स्टूडेंट का नाम है। उसके बाद से ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी की एक इश्किया masnavi है जिसका नाम है बहरुल मोहब्बत, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा ऑब्जेक्टिव में आप लोगों से। ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी की इश्किया masnavi का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा बहरुल मोहब्बत, जिस भी ऑप्शन में दिया रहे टिक कर देना है आप लोगों को। और इन्होंने और भी बहुत सारी मसनवियाँ लिखी हैं, जैसे कि लिख दी हूँ मैं दूसरी masnavi है जैसे कि सर्दी, अजवाइन, गरीब खाना मसफ़ी, मोदी खाना और खटमलनामा ये वगैरह वगैरह बहुत सारे इन्होंने मसनवियाँ लिखी हैं। और ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी की आखिरकार इंतकाल यानी कि इनकी मौत हो गई अट्ठारह सौ चौबीस ईस्वी को। बस इतना ही डिटेल से दिया गया है आप लोगों के बुक में। अब चलिए मैं आप लोगों को टोटल ये जो zazbae ishq नाम का मस, आ, masnavi है, इसमें जो कहानी बताई गई है वो एकदम शॉर्टकट में आप लोगों को बता देती हूँ। इस masnavi में बताया जा रहा है एक लड़के के बारे में, एक लड़के की कहानी है जो कि बहुत ही खुशमिजाज आदमी रहता है, बहुत ही वो खूबसूरत भी रहता है, ठीक है, और दिल्ली का रहने वाला रहता है वो लड़का, लेकिन वो इश्क में बहुत ही ज़्यादा डूबा हुआ रहता है, इश्क का भूखा आप यूँ कह सकते हैं। मतलब इश्क में इतना ज़्यादा वो डूबा रहता है ना कि इश्क में रोते, अगर उसके रोने से दरिया बन सकता है, इतना ज़्यादा, ठीक है ना। क्यों क्यों उसकी ये हालत हो गई थी? क्योंकि उसकी जो बीवी है ना, उस लड़के की बीवी रहती है, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, इस वजह से वो लड़का जो है ना अपने बीवी के इश्क में डूबा हुआ रहता है, ठीक है ना।
ये याद रखिएगा, उस लड़की की शादी हो गई रहती है और उसकी बीवी बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है और इसी वजह से उस वो जो लड़का है वो इश्क में डूब गया रहता है, अपने वाइफ को कहीं जाने भी नहीं देता है। उसकी वाइफ अगर बाहर घर से एक कदम बाहर निकल जाए ना, देखने वाले देखते ही रह जाए। लेकिन सही बात है, उसकी बीवी बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती भी है। और होता ये है कि अब अपने वाइफ से ये बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, इश्क में डूबा हुआ रहता था ये लड़का, तो अपने वाइफ को एकदम गुड़िए की तरह बिठा कर रखता था, कहीं पर भी किसी भी तरह का काम करने नहीं देता था, बस गुड़िए की तरह दिन भर बैठे रहो, ठीक है, गुड़िए की तरह बैठ कर बैठा कर रखता था एक जगह और दिन भर मुंह ताकता रहता था अपने बीवी का। सोचिए, और कहीं जाता भी ये काम करने के लिए, घर से बाहर भी निकलता था ना, तो मतलब कुछ दूर अगर घर से कदम बाहर निकाल लेता और कुछ दूर जाता तो वापस लौट कर चला आता था अपने बीवी के पास और दिन भर बैठकर अपने बीवी का मुंह ताकते रहता था। सोचिए कितना बेवकूफ़ टाइप का वो लड़का रहता है। तो होता ये है कि अपने बीवी से कोई काम नहीं करवाता है, दिन भर गुड़िए की तरह बैठा कर रखता है। तो एक दिन उसकी बीवी का तबीयत ख़राब हो जाता है और वो बिस्तर पर गिर पड़ती है, ठीक है ना, बहुत तेज़, बहुत ही तेज़ तबीयत ख़राब हो जाता है। अब आस पड़ोस के लोग आते हैं, पड़ोसी, रिश्तेदार वगैरह, कुछ लोग बोल रहे थे इसको दर्द जिगर हो गया है, दिल की बीमारी हो गई है, कुछ लोग बोल रहे थे इसको नज़र लग गया है, तरह तरह के लोग आए थे, तरह तरह की बातें कर रहे थे। लेकिन तबीयत ख़राब होने का वजह और कोई नहीं था, तबीयत ख़राब होने का जो वजह था सिर्फ और सिर्फ ये था कि वो जो लड़की थी वो काम ही नहीं कर रही थी, तो शरीर में बीमारी होगा नहीं, दिन भर गुड़िए की तरह बैठा कर रखता था उसका हस्बैंड। अब क्या मतलब, देखो जितना खाया जाता है, हम लोग जो भी भोजन करते हैं, जितना खाते हैं, उससे जो हमें एनर्जी मिलता है ना, उसको कहीं खर्च भी करना पड़ता है। अगर खर्च नहीं करते हैं, जो भी एनर्जी हमको भोजन से मिलता है उसको हम लोग खर्च नहीं करते हैं ना, वही शरीर में बीमारी का रूप लेने लगता है। तो इसीलिए हमें काम करते रहना चाहिए, हाथ पैर जो है ना उसको हमेशा फुर्तीला रखना चाहिए शरीर को। अब वो अपने बीवी को, जो लड़का है अपने बीवी को हमेशा गुड़िए की तरह बैठा कर रखेगा तो एनर्जी तो कहीं खर्च ही नहीं होगी, तो शरीर में बीमारी का ही ना रूप लेगा। वही हुआ था उसकी बीवी के साथ, ठीक है। एक दिन बिस्तर पर गिर पड़ी और बीमारी हो गई और बहुत ही तेज़ बीमार पड़ गई और इतनी तेज़ कि एक दिन उसकी मौत भी हो गई। तो सोचिए, शरीर को कभी भी ढिल्ला नहीं बनाना चाहिए और हमेशा काम करते रहना चाहिए, भले ही काम ना हो लेकिन कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, शरीर को हमेशा फुर्तीला रखना चाहिए। तो इस पूरे चैप्टर से और इस masnavi से हमें ये सीख ज़रूर मिलती है कि हमें अपने शरीर को हमेशा एक्टिव रखना चाहिए, भले ही कोई काम ना हो लेकिन कुछ ना कुछ करते रहो ताकि शरीर एक्टिव रहे। ये नहीं कि एकदम फूल, शरीर को फूल बना दे, मुलायम बना दे और दिन भर बैठे रहें, सोए रहें, पटाए रहे, तो उसी तरह होगा जिस तरह उस लड़की का हाल हुआ। एक दिन गिर पड़ी ना बिस्तर पर और उसकी मौत हो गई, तो उसी तरह आप लोगों का भी होगा। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, हमेशा शरीर को एक्टिव रखें, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।
चैप्टर नंबर 26 कंप्लीट हो गया और तीनों चैप्टर फाइनली कंप्लीट। अब अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 27 से स्टार्ट करेंगे और जितना भी चैप्टर कंप्लीट हो करेंगे हम लोग। बस आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं कि हाँ हमें समझ में आ गया है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए ना तो बहुत गलत बात है, आप लोग लाइक कर दिया करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। आई होप आप लोग अभी तक तो स्क्रीनशॉट नहीं लिए होंगे, लेकिन ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए फाइनली आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूं। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।